सभी बच्चों को नमस्कार। हम बात कर रहे हैं Cengage Calculus की, उसके चैप्टर 7 Indefinite Integration की बात हो रही है, जिसकी Concept Application Exercise 7.7 की हम बात कर रहे हैं। तो देखते हैं उसका नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए इसका सेकेंड क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये कह रहा है फंक्शन के बारे में दिया है, इंटीग्रेट करिए one upon one plus nine plus sixteen sine square x, यानी one upon nine plus sixteen sine square को एक्स के सापेक्ष समाकलन करना है। देखिए one upon a plus b cos square x या a plus b sine square x, अगर इस प्रकार का फॉर्म हो तो क्या करते हैं, हम ऊपर नीचे कॉज स्क्वायर एक्स से डिवाइड कर देते हैं, ऐसा बोलें, या नीचे से कॉज स्क्वायर एक्स कॉमन ले लेते हैं, ऐसा बोलें। अब आप कहेंगे डिवाइड कर देते हैं ऐसा बोले तो अच्छी बात है, कॉमन ले लेते हैं कहाँ से बदतमीजी बता रहे हो, यहाँ तो कॉज स्क्वायर एक्स है ही नहीं। अरे अगर कहीं से कॉमन लेना है और वो चीज़ वहाँ नहीं है तो डिवाइड में आ जाएगी, क्या दिक्कत है। जैसे मान लीजिए यहाँ x plus five है और हमने कहा यहाँ से y common ले लो, तो आपने कहा y तो है नहीं, हमने कहा हमने कहा कॉमन ले लो, हमने कब कहा y ढूंढो, तो हमने कहा ठीक है y common ले ले रहे हैं, तो यहाँ x upon y plus seven upon y आ जाएगा, क्या दिक्कत है। तो ऐसा हम कर सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से कॉज स्क्वायर एक्स कॉमन ले लें नीचे से, ऐसा बोले, या ऊपर नीचे कॉज स्क्वायर एक्स से डिवाइड कर दें, दोनों बातें सही हैं। क्यों बोले भाई, ऐसा करने से क्या होगा कि ऊपर सेक स्क्वायर आ जाएगा और नीचे टेन में कन्वर्ट करने की कोशिश करेंगे, टेन को टी मानेंगे और उसका डेरिवेटिव ऊपर प्रेजेंट होगा। ठीक, करिए उसको। देखिए मैंने ऊपर नीचे कॉज स्क्वायर से डिवाइड कर दिया, लिख नहीं रहा हूँ, डिवाइडिंग ऊपर नीचे, डिवाइडिंग न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर, अंश और हर को कॉज स्क्वायर से भाग करने पर। तो ऊपर डिवाइड किया तो क्या हो गया, सेक स्क्वायर एक्स, नीचे इसको भी डिवाइड करो, इसको भी डिवाइड करो, इसको करोगे तो इसके पास तो कॉज स्क्वायर है नहीं, तो हमने कहा तुम्हारे पास आ जाएगा साथ में सेक स्क्वायर एक्स, और 16 को जब डिवाइड किया तो बन गया टेन स्क्वायर एक्स। अब किसको टी मानेंगे, तो ये तो मुझे मालूम है कि मैंने ये जो ड्रामा किया है वो इसीलिए किया है कि टेन एक्स को टी मानेंगे, उसका डेरिवेटिव ऊपर प्रेजेंट है सेक स्क्वायर एक्स। तो शर्त यह है कि नीचे वाली चीज़ पूरी पूरी टेन में आनी चाहिए ना, तो चेंज कर दो, ऊपर यही लिखा दो नाइन, सेक को लिखेंगे सेक स्क्वायर को one plus tan square x plus sixteen tan square x d x, sec square x d x upon, देखो ये नाइन आएगा, nine tan square x plus sixteen tan square x, twenty five tan square x, और उसको लिखेंगे फाइव टेन एक्स का होल स्क्वायर, क्योंकि मैं टेन एक्स को टी मानूंगा और टेन एक्स के साथ ट्वेंटी फाइव आएगा, तो बहुत लोग कहते हैं भाई ट्वेंटी फाइव कॉमन ले लो, भाई उन्होंने कहा नीचे 25 टेन स्क्वायर एक्स आएगा, ये लिखा nine plus twenty five tan square x, और आप टेन एक्स को टी मानना चाहते हैं तो बहुत लोग कहेंगे 25 कॉमन ले लो तो आएगा nine upon twenty five plus tan tan square x. तो हम ऐसा क्यों करें भाई, कॉमन लें फिर नाइन अपान ट्वेंटी फाइव आएगा, फिर अपान आएगा, तो अपान आ ही रहा है तो हम कॉमन काहे लें। हमने कहा भाई टेन एक्स को टी मानना चाहते हैं ना, 25 की यही तो खता है कि होल स्क्वायर नहीं है, तो मैंने कहा ठीक है 25 को 5 स्क्वायर कर देंगे और 10 भी 10 स्क्वायर है, दोनों स्क्वायर स्क्वायर होंगे, दोनों ग्रुप में आ जाएंगे, ये 5 टेन एक्स हो जाएगा। किसको टी मान लेंगे, 5 टेन एक्स को टी मान लेंगे। मान लो लेट 5 टेन एक्स बराबर टी। किसी चीज़ को टी मानते हैं तो बताया गया उसके साथ कोई डेरिवेटिव जो उसका कोफिशिएंट होगा, जो उसका गुणांक होगा, उसको साथ में टी मानना पड़ता है। अब चूंकि स्क्वायर में था इसलिए इसको स्क्वायर में कन्वर्ट किया हमने, तो इसको जब डिफ्रेंशिएट करेंगे क्या आएगा, 5 sec square x d x is equal to d t. चूंकि हमारे पास तो 5 यहाँ है नहीं, तो मैंने यहाँ से sec square x d x निकाला तो आएगा one upon five d t. आप चाहो तो केवल डी एक्स निकालो, one upon five sec square x कर दो, और जब वन अपान फाइव सेक स्क्वायर करोगे तब सेक स्क्वायर कैंसिल कर दो। कुछ लोग ऐसा लिखते हैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, रख दो यहाँ। So I is equal to ऊपर हो जाएगा one upon five d t और नीचे हो जाएगा नाइन बोले तो three square plus t square. अब यहीं पर गाड़ी रुक गई और फार्मूला हम खोजने लगे कि फार्मूला कौन सा दिख रहा है। बताएंगे कौन सा फार्मूला दिख रहा है, one upon a square plus x square. क्या होता है फार्मूला, फिलहाल टी स्क्वायर है क्योंकि वेरिएबल टी यहाँ पर है। One upon a tan inverse x upon a, यानी वन अपान फाइव तो पहले से बाहर है, one upon three tan inverse t upon three plus constant, t का मान रख दो तो आएगा one upon fifteen tan inverse t क्या है फाइव टेन एक्स, तो five tan x upon three plus constant हो गया। मतलब आप फाइव टेन एक्स को टी नहीं मानना चाहते कि मैं तो नहीं मानूंगा, मत मानो, करो बदतमीजी। तो यहाँ से कॉमन लो, नाइन अपान ट्वेंटी फाइव आएगा तो उसको थ्री अपान फाइव का स्क्वायर करोगे, तो जब थ्री अपान फाइव करोगे, यहाँ पर थ्री अपान फाइव करोगे तो फाइव भी ऊपर चला जाएगा। तो मेथड्स वही है, प्रोसीजर वही है, मानो चाहे ना मानो, कॉमन लो चाहे ना कॉमन लो, दोनों मेथड से आंसर वही आने वाला है। ठीक है, तो यही आपका आंसर आ रहा होगा। तो ये आपका सेकेंड क्वेश्चन है। Next in the next video. नमस्कार।